Hello friends, welcome to Quant Study. Quant Study में एक बार फिर आपका स्वागत है। आज हम करने जा रहे हैं हाई लेवल क्वांट जो कि मेंस के लिए है, उसका पार्ट फोर। जैसा कि मैंने आपको बताया, हमारी हाई लेवल क्वांट में हर पार्ट में पाँच क्वेश्चंस होंगे, तो आज के पार्ट में भी पाँच ही क्वेश्चन हैं। शुरू करने से पहले मैं चाहूँगा कि आप हमें हमारे यूट्यूब चैनल पर सब्सक्राइब कीजिए। इसके अलावा हम Facebook और INSTAGRAM पर भी एक्टिव हैं, जल्दी से हमें हर जगह फॉलो कर लीजिए और किसी भी अपडेट को मिस मत कीजिए। बिना किसी देर के हम आ जाते हैं हमारे क्वेश्चंस पर। पांच क्वेश्चन में से सबसे पहला क्वेश्चन जो है वो आपकी स्क्रीन पर आपको दिख रहा है। अगर आप इसे खुद करना चाहते हैं सॉल्व तो आप इसे कर सकते हैं। हम इसे लाइन बाय लाइन पढ़ेंगे और सॉल्व करना शुरू करेंगे। देखिए, हमारा क्वेश्चन कह रहा है कि एक सोल्यूशन है, उसमें 46% जो है वो सिरप है, ठीक है। जो बचा हुआ 54% का कंटेंट है वो कुछ भी हो सकता है। हमें फिलहाल सिर्फ ये दिया गया है कि 46% जो है वो सिरप है, ठीक है। इसको मिक्स किया गया है दूसरे सॉल्यूशन के साथ जिसमें 68% सिरप है, तो हमने यहां लिख लिया 68% सिरप। सिरप की बात चल रही है, ठीक। In the ratio four is to X, तो हमें पता है ये फोर is to x की रेशियो में जो है वो मिक्स हुए हैं। हमें एक्स अभी पता नहीं है क्या है। अगर इस वाले सॉल्यूशन का 4 यूनिट्स में मिक्सिंग हुई है तो इस वाले सॉल्यूशन की एक्स यूनिट्स में मिक्सिंग होगी, ठीक है। अच्छा, solution in the ratio four is to X and sixty percent syrup solution is made. देखिए, मैंने आपको क्या बताया था कि जब भी हमारा मिक्सचर एलिगेशन चैप्टर में एलिगेशन कब फॉर्म होती है, जब हमारे पास एक सॉल्यूशन होता है और दूसरा सॉल्यूशन होता है, उन दोनों को फॉर्म करके तीसरा सॉल्यूशन बनता है, तब हमारी लगती है इसमें एलिगेशन, ठीक। इस क्वेश्चन में भी सेम हो रहा है, एक सॉल्यूशन है, दूसरा सॉल्यूशन है, इन दोनों को मिक्स करके तीसरा सॉल्यूशन बन रहा है, तो एलिगेशन हमारी इस पर लग सकती है। अब एलिगेशन के लिए सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट क्या था कि जो कंटेंट है वो सेम होनी चाहिए। जैसे इस जो फर्स्ट सॉल्यूशन है उसमें 46% सिरप की बात चल रही है, ठीक है, वैसे ही दूसरे सॉल्यूशन में भी 68% सिरप की बात चल रही है और जो फाइनल सॉल्यूशन बना उसमें भी 60% सिरप की बात चल रही है। तो यानी कि हमारा कंटेंट सेम है, कंटेंट हमारा सिरप का है, हम इस पे एलिगेशन लगा सकते हैं। एलिगेशन लगाएंगे, 60 माइनस 46 होता है हमारा 14 और 68 माइनस 60 होता है 8। इतनी चीज क्लियर हुई। तो एक हम इस टर्म से ये वाली टर्म माइनस करते हैं और एक हम इस टर्म से ये वाली टर्म माइनस करते हैं, यानी कि आपका जो ये मिडल टर्म आ रही है ये इन दोनों की रेंज के बीच में फॉल करनी चाहिए, एक से बड़ी होनी चाहिए, दूसरे से छोटी होनी चाहिए। तो वही चीज थी, हमने एलिगेशन लगाई, हमारी रेशियो आई फोर is to seven की। क्वेश्चन में दिया हुआ था कि इनको फोर is to x की फॉर्म में मिक्स करना है, यहां पर आ रहा है फोर is to seven की फॉर्म में, तो हम क्लियरली देख सकते हैं कि हमारे एक्स की वैल्यू क्या होगी, 7 होगी। तो वो चीज लिख लेते हैं।
हमारी x की वैल्यू आ गई सेवन। इतनी चीज क्लियर होगी। नेक्स्ट देखते हैं क्या कह रहे हैं। Now this solution is mixed with another 48% syrup solution in the ratio Y is to one such that final solution contain 56% syrup. ठीक है, एक ये वाला सॉल्यूशन है, दूसरा 48 वाला सॉल्यूशन है, तीसरा जो फॉर्म हो रहा है वो 56% वाला सॉल्यूशन है। तो आप देख सकते हो 60 और 48 के बीच में ही 56 आता है। हमें एक और एलिगेशन लगानी पड़ेगी। हमारी x की वैल्यू सेवन है, ये चीज याद रखना। नेक्स्ट लगाते हैं कि एक हमारा था 60% सिरप सॉल्यूशन जो ये वाला था, दूसरा उन्होंने कहा कि 48% का होगा और इन दोनों को मिक्स करके जो बनेगा वो 56% का होगा। तीनों चीजें जो हैं वो सिरप है। क्लियर? लगाते हैं एलिगेशन। यहां आ गया चार, यहां आ गया आठ, यानी कि टू इज टू वन की बात रेशियो में ये मिक्स हो रहे हैं। क्वेश्चन में दिया हुआ है कि ये वाई इज टू वन की रेशियो में मिक्स हो रहे हैं, तो लिख लेते हैं वाई इज टू वन। अब यहां से हमें क्लियरली दिख रहा है कि y की वैल्यू क्या आ रही है, y की वैल्यू आ रही है टू। तो हमारे पास x था सेवन, y आ गया टू। क्वेश्चन में पूछा है एक्स स्क्वायर माइनस वाई की वैल्यू क्या होगी। एक्स स्क्वायर हो जाएगा हमारा 49 और y तो हमारे पास टू ही है, इनको जब आप माइनस करोगे आपका फाइनल आंसर आएगा 47, which is option D. Clear? आते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन पर। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है C's age after six years is four times A's age six year ago. अब देखिए अगर हम सी की प्रेजेंट एज सी माने, ए की प्रेजेंट एज ए माने, यहां कहा हुआ है C's age after six year, यानी कि सी प्लस छह, क्योंकि छह साल बाद की बात कर रहे हैं, और यहां पर लिखा हुआ A's age six year ago, ago मतलब पहले, तो ए माइनस सिक्स की बात कर रहे हैं। अब उन्होंने कहा है कि सी की जो छह साल बाद की एज है वो ए की छह साल पहले वाली एज से चार साल, चार साल नहीं एक्चुअली फोर टाइम्स है। तो अगर मैं कहूं कि ए की ए माइनस सिक्स की एज अगर वन यूनिट होगी तो सी प्लस सिक्स की एज फोर यूनिट होगी, क्योंकि इसके फोर टाइम्स क्या होगी ये। तो हमने इसको रेशियो में कन्वर्ट कर लिया, हमने हमारी स्टेटमेंट को इजीली रेशियो की फॉर्म में कन्वर्ट कर लिया। ठीक है, अब क्रॉस मल्टीप्लाई कर देते हैं, हमारी इक्वेशन बन जाएगी। सी प्लस सिक्स की वैल्यू है four times A minus twenty four, यानी कि four times A minus C की वैल्यू होगी थर्टी। इतनी चीज क्लियर, हमारी पहली इक्वेशन हमारे पास आ गई। नेक्स्ट लाइन पढ़ते हैं, B's age after three years, यानी कि B plus three is fifty percent more than A's age after six year is to A's age after six year. अच्छा, अगर A's age after six year hundred है तो फिफ्टी परसेंट मोर होगी बी की एज तीन साल बाद, यानी कि फिफ्टी परसेंट मोर, हंड्रेड पे फिफ्टी परसेंट मोर यानी वन फिफ्टी होगी बी प्लस थ्री की एज, यानी कि थ्री इज टू टू की बात चल रही है। ये चीज क्लियर हो गई, थ्री इज टू टू की बात चल रही है। अब हम इसे क्रॉस मल्टीप्लाई कर लेंगे।
सो क्रॉस मल्टीप्लाई करने पे आ जाएगा two b plus six is equals to three times a plus eighteen, ठीक है। सिक्स इधर जाएगा और थ्री टाइम्स ए इधर जाएगा, तो हमारी इक्वेशन बन गई two b minus three times a is equals to twelve. इतनी चीज clear, two b minus three times a equals to twelve, ये आ गई हमारी सेकंड इक्वेशन। फर्स्ट इक्वेशन है ये, सेकंड इक्वेशन है ये। तो अब हम सिर्फ इक्वेशंस पे फोकस करते हैं, ठीक। सो हमने हमारी इक्वेशंस लिख दी, ठीक। अब हमारी नेक्स्ट लाइन कह रही है if three years ago average age of A B C was fifteen. पहले देखते हैं कि ए बी और सी की बात चल रही है। तीन साल पहले क्या हो जाएंगी इनकी age, A minus three plus B minus three plus C minus three, और इनकी एवरेज क्या होगी, डिवाइडेड बाय थ्री। उसकी वैल्यू क्या आ रही है, फिफ्टीन। ये चीज समझ आई। ए की एज तीन साल पहले, बी की एज तीन साल पहले, सी की एज तीन साल पहले, उनकी एवरेज जिसकी वैल्यू है फिफ्टीन। इतनी चीज क्लियर। तो इसको सॉल्व कर लेते हैं। A plus B plus C minus nine is equals to forty five, ये इधर जाके मल्टीप्लाई हो गया, ठीक है। A plus B plus C की वैल्यू आ गई, अम, फिफ्टी फोर, ठीक है। नाइन इस तरफ जाके ऐड हो गया। सो हमने लिख लिया A plus B plus C जो है वो फिफ्टी फोर के बराबर है। ये है इक्वेशन वन, ये सेकंड, ये थर्ड। अब देखिए अगर हम इक्वेशन वन और इक्वेशन टू को ऐड कर दें तो ये जो हमारा फोर ए प्लस का है और थ्री ए माइनस का है, ये जब सब्ट्रैक्ट होंगे हमारे पास सिर्फ ए बच जाएगा और सी हमारे पास ऐसी ही एक सिंगल वेरिएबल है, सी के साथ कुछ भी, अ, टर्म नहीं जुड़ी हुई, ठीक है। तो हम क्या करते हैं, पहले और फर्स्ट और सेकंड को एड अप करके देखते हैं। सो हमारा बन जाएगा, अ, इन दोनों को ऐड करने के बाद A plus two times B minus C is equals to thirty plus twelve हो गया हमारे पास फोर्टी टू, और A plus B plus C तो हमारे पास ऐसे भी फिफ्टी फोर है, ठीक। अब क्या करेंगे, इनको दोबारा ऐड कर देंगे तो हमारे पास क्या आ जाएगा, two times A plus three times B, ये कैंसिल आउट हो जाएंगे, is equals to ninety six. इतनी चीज क्लियर। साथ ही हमारी जो सेकंड इक्वेशन है उसमें दिया हुआ है two times B minus three times A, इसको हम एडअप करेंगे, इज इक्वल्स टू ट्वेल्व। अब इसमें से भी हम कोई एक एलिमेंट जो है वो माइनस कर देते हैं। कैसे होगा, किसी एक टर्म को हम कॉमन बना देंगे। जैसे कि मैंने क्या किया, मैंने ए को बराबर बना दिया। कैसे होगा, ए इधर थ्री है इधर टू है, तो ऊपर मैंने थ्री से मल्टीप्लाई कर दिया, नीचे मैंने टू से मल्टीप्लाई कर दिया। अब थ्री टू ज़ा सिक्स ए बन जाएगा और टू थ्री ज़ा सिक्स ए बन जाएगा। ये होगा पॉजिटिव का, ये होगा नेगेटिव का, तो यानी कि ए ए कैंसिल आउट हो जाएंगे। अब हम सिर्फ इन, इन पर काम करते हैं। हमने जो, अ, सिक्स ए ऊपर वाले का और सिक्स ए नीचे वाले का जब हमने इनको एड अप किया तो हमारे ये कैंसिल आउट हुए हैं, ठीक है। तो हमें क्या करना है, इन इक्वेशंस को ऐड ही करना है। अच्छा, अब थ्री थ्री ज़ा नाइन भी हो गया हमारे पास, टू टू ज़ा फोर बी हो गया हमारे पास, यानी हमारे पास थर्टीन बी आ गया। और ये जब एडअप होंगे नाइन्टी सिक्स इंटू थ्री और ट्वेल्व टू ज़ा तो ट्वेंटी फोर होता है सीधा सीधा, ठीक है। तो कर लेते हैं इनको add up. So thirteen B is equal to ninety six into three plus twenty four, ठीक। सिक्स थ्री ज़ा एटीन, वन कैरी ऑन, नाइन थ्री ज़ा ट्वेंटी सेवन और वन ट्वेंटी एट, और इसमें ट्वेंटी फोर ऐड होना है, आठ चार बारह, एक कैरी ऑन, आठ दो दस, एक ग्यारह, एक कैरी ऑन, तीन सौ बारह। थर्टीन से डिवाइड करोगे आपके पास बी की वैल्यू ट्वेंटी फोर, ठीक। बी की वैल्यू आ गई हमारी ट्वेंटी फोर, यानी बी जो है ट्वेंटी फोर ईयर्स ओल्ड है, ठीक है। वैसे ही हम सी की वैल्यू निकालेंगे, कैसे, हमारे पास एक इक्वेशन थी two B minus three A is equals to twelve, ठीक है, ये वाली इक्वेशन थी हमारे पास। तो हमने क्या किया, ट्वेंटी फोर की वैल्यू इसमें डाल दी, यानी forty eight minus three times A is equals to twelve, three times A इधर जाएगा, ट्वेल्व इधर जाएगा, फोर्टी एट माइनस ट्वेल्व आ जाएगा हमारा थ्री टाइम्स ए के बराबर, यानी कि थर्टी सिक्स की वैल्यू आ गई थ्री टाइम्स ए, ए की वैल्यू आ गई बारह। हमारी बी की एज थी चौबीस, ए की आ गई बारह। एक इक्वेशन हमारे पास थी four times A minus C is equals to तीस, ये वैल्यू इसमें पुट, पुट करेंगे forty eight minus C is equals to तीस, तो सी की वैल्यू आ जाएगी अठारह, ठीक जा रहा हूं मैं, ठीक। अब इन्होंने क्वेश्चन में पूछा कि बी और सी की प्रेजेंट एज की एवरेज बताओ। बी है ट्वेंटी फोर, सी है अठारह, इन दोनों को एडअप करोगे आपके पास आएगा फोर्टी टू। एवरेज पूछा है तो दो टर्म्स हैं, दो से डिवाइड किया, यानी कि ट्वेंटी वन ईयर्स होगी इनका एवरेज, जो कि है हमारा ऑप्शन बी, ठीक, समझ आ गया। Next question, Manan, Naman and Oman together invested इतने in business, ratio of investment of Manan to Naman है हमारे पास five is to six and Omar invested six thousand less than Naman. तो ओमर ने इन्वेस्ट किया है सिक्स थाउजेंड लेस नमन से। फाइव को हम फाइव एक्स मान लेते हैं, सिक्स को हम सिक्स एक्स मान लेते हैं, तो ओमन का आ जाएगा six x minus six thousand. अब मुझे एक चीज बताइए, मैंने six thousand minus six x क्यों नहीं लिखा? क्योंकि हमारा क्वेश्चन कह रहा था कि ओमन के कम है नमन से, तो ज्यादा किसके हैं? ज्यादा है नमन के। तो जिसके ज्यादा होते हैं वो पहले आता है, जिसके कम होते हैं वो बाद में आता है। ज्यादा वाला पहले आया, कम वाला बाद में आया और हमने माइनस कर लिया, ठीक। नेक्स्ट लाइन कह रही है Naman takes his share of profit and invest it in a scheme that provide simple interest. अब देखिए, एक हमारा पार्टनरशिप चैप्टर था, उसी के साथ इन्होंने simple interest compound interest chapter mix कर दिया। तो मेंस में ऐसे ही क्वेश्चन आते हैं, दो तीन चैप्टर्स वो एक साथ मिक्स कर देंगे। कह रहे हैं कि नमन का जो प्रॉफिट शेयर आया वो उसने इन्वेस्ट कर दिया एक स्कीम में जिसने पंद्रह परसेंट पर एनम का उसको सिंपल इंटरेस्ट का रेट दिया और तीन साल के बाद उसको ये अमाउंट वापस मिली। क्लियर? ठीक। अब देखिए, पहले तो हम बात करते हैं इन्वेस्टमेंट की। ये वाला जो लाइन है, ये वाली जो है यहाँ, ये वाला पैराग्राफ, ये अभी हम थोड़ा छोड़ते हैं, पहले जो हमने अभी तक बनाया है उसको सॉल्व कर लेते हैं। इन्होंने क्वेश्चन के स्टार्टिंग में कहा था टोटल इन्वेस्टमेंट है फोर्टी फाइव थाउजेंड की, और यहाँ पर आ गई इनकी टोटल इन्वेस्टमेंट। टोटल इन्वेस्टमेंट क्या बन रही है, छः छः बारह पाँच सतारह एक्स माइनस सिक्स थाउजेंड। कुछ नहीं किया हमने, इनको एडअप कर दिया। और इनकी वैल्यू कितनी है टोटल, फोर्टी फाइव थाउजेंड। तो सेवनटीन एक्स की वैल्यू आ जाएगी हमारी फिफ्टी वन थाउजेंड और एक्स की वैल्यू आ जाएगी हमारी थ्री थाउजेंड। क्लियर। तो अगर हम बात करें इनकी इन्वेस्टमेंट की, तो मनन की आ जाएगी फिफ्टीन थाउजेंड की इन्वेस्टमेंट, नमन की आ जाएगी एटीन थाउजेंड की और ओमन की आ जाएगी एटीन थाउजेंड से सिक्स थाउजेंड कम, यानी कि बारह हजार की इन्वेस्टमेंट। हमारे पास तीनों की इन्वेस्टमेंट आ चुकी है, तो हम लिख लेते हैं एम एन ओ की इन्वेस्टमेंट आ चुकी है फिफ्टीन थाउजेंड, एटीन थाउजेंड और ट्वेल्व थाउजेंड। नेक्स्ट लाइन कह रही थी कि नमन ने अपना जो प्रॉफिट का शेयर है वो इन्वेस्ट कर दिया किसमें, एक स्कीम में जिसने उसको ये रिटर्न ला के दिया। तो इस रिटर्न से हम क्या करते हैं, नमन की जो प्रॉफिट है उसको एक्स मान लेते हैं। ठीक है, अभी हम इनकी रेशियो नहीं निकालेंगे, हम उसे सीधा सीधा एक्स मानेंगे। क्यों? क्योंकि जो उसका प्रॉफिट है वही उसने इन्वेस्ट किया है, तो हमने प्रॉफिट को एक्स माना, प्रॉफिट बन गया हमारा प्रिंसिपल, किसके लिए, simple interest compound interest chapter के लिए। इनटू रेट इनटू time है तीन साल का, डिवाइडेड बाय हंड्रेड। हमारे पास प्रॉफिट कितना आ रहा है, वन वन फाइव टू जीरो। इतनी चीज क्लियर है? ठीक, तो करते हैं सॉल्व। फाइव थ्री ज़ा फिफ्टीन, ट्वेंटी और थ्री से थ्री थ्री ज़ा नाइन, ट्वेंटी फाइव, थ्री एट ज़ा ट्वेंटी फोर, ट्वेल्व, फोर जीरो, फिर से थ्री से गया, थ्री वन ज़ा थ्री, थ्री टू ज़ा सिक्स, ट्वेंटी फोर, थ्री एट ज़ा ट्वेंटी फोर, जीरो। तो हमारे पास एक्स की वैल्यू आ गई टू फाइव सिक्स डबल जीरो, ये है उसका प्रॉफिट। ठीक, तो ये आया हमारे पास ऑल इन ऑल नमन का प्रॉफिट। ठीक, अब हम निकाल लेते हैं इनकी रेशियोज। ये जो हमारी इन्वेस्टमेंट थी इनकी रेशियोज निकालते हैं। थ्री के टेबल से जाएगा, थ्री फाइव ज़ा फिफ्टीन इज टू थ्री सिक्स ज़ा एटीन इज टू थ्री फोर ज़ा ट्वेल्व। अब नमन का प्रॉफिट है सिक्स यूनिट का, एग्जैक्ट वैल्यू है उसकी two five six double zero zero. हम कंपेयर कर लें, हमने कंपेयर कर लिया। सिक्स यूनिट की वैल्यू है two five six zero zero, one unit की वैल्यू होगी two five six double zero divided by six. ठीक है, हमें क्या निकालना है, हमें निकालना है टोटल प्रॉफिट। टोटल प्रॉफिट कितने यूनिट का है, छः चार दस पाँच पंद्रह यूनिट का। हमारे पास वन यूनिट की वैल्यू है two five six double zero divided by six, तो पंद्रह यूनिट की वैल्यू क्या होगी, इसको हम पंद्रह से मल्टीप्लाई कर देंगे। क्लियर, तो हमने किया पंद्रह से मल्टीप्लाई। अब देखते हैं हमारा आंसर क्या आ सकता है। थ्री टू ज़ा सिक्स, थ्री फाइव ज़ा फिफ्टीन, वन टू एट डबल जीरो, और जब हम इसको इससे मल्टीप्लाई करेंगे हमारे पास आ जाएगा सिक्सटी फोर थाउजेंड जो है हमारा टोटल प्रॉफिट था, which is option C. Clear होगी हमने कैसे किया ये क्वेश्चन।
पहले हमने लगाया इस पे पार्टनरशिप वाला कंसेप्ट और उसके बाद सिंपल इंटरेस्ट का सिंपल सा फॉर्मूला था कि simple interest is equals to P into R into T upon hundred, वो फॉर्मूला लगाया। ये जो प्रिंसिपल था हमने नमन का प्रॉफिट माना हुआ था। इस प्रॉफिट को जब हमने कंपेयर किया, जो यूनिट्स में आई थी हमारी वैल्यू fifteen is to eighteen is to twelve की रेशियो निकाल के जो यूनिट में वैल्यू आई थी उसको हमने कंपेयर किया इस पी के साथ, तो वो वहाँ से हमारे पास पी की वैल्यू आ गई। जब हमारे पास एक की वैल्यू आ गई तो वहाँ से हमने हमारी जो तीन जो रेशियोज थी उनकी वैल्यू निकाली और हमारे पास टोटल प्रॉफिट आ गया। नेक्स्ट क्वेश्चन आ गया, Shivam donated 24% of his salary to charity organisation. देखिए जब भी ऐसा क्वेश्चन आता है तो आपको पता है 100% होती है एक बंदे की सैलरी, ठीक, उसमें से उसने 24% जो है वो चैरिटी को दे दिया, तो बचा कितना, 76%। आगे देखते हैं, and from the remaining salary he saves eight thousand rupees. इसमें से उसने सेव किए 8000 रुपीज और जो बचे हुए था उसका क्या किया, and remaining salary he distributed to his two children Megha and Asha. तो मेघा और आशा को उसने बचा हुआ पैसा दे दिया, ठीक। नेक्स्ट चीज, Megha got three by twenty of Shivam's saving. Shivam की सेविंग क्या है हमारे पास, शिवम की सेविंग है हमारे पास 8, तो थ्री बाय ट्वेंटी क्या होगा इसका, बारह सौ। तो मेघा को कितना अमाउंट मिला, मेघा को अमाउंट मिला 1200, तो हमने यहां लिख दिया 1200। And Asha got 20% more than share of Megha. इसका 20% क्या होगा, 240। 20% मोर की मतलब ये चीज इसमें ऐड होगी, यानी कि मेघा का, आशा का शेयर क्या हो जाएगा, 1440। ये चीज क्लियर, ठीक, 1440 आ गया हमारा आशा का शेयर। अब देखिए उसने 76% का कुछ हिस्सा 8000 लगा दिया सेविंग में और बचा हुआ हिस्सा उसने ये डिवाइड कर दिया। तो यानी अगर हम इन तीनों का टोटल कर लें हमारा 76% बन जाएगा। तो करते हैं वही चीज, 1200 और 1440 यानी कि 406 8 9 10, 10640 जो है वो 76% ऑफ हिज सैलरी है। ये चीज क्लियर। अब उन्होंने पूछा है what is the ratio of total salary to share of Asha. Share of Asha है हमारा 1440, हमें बस टोटल सैलरी निकालनी है जो कि इस पोजीशन पर आएगी और उसकी रेशियो निकालेंगे तो हमारे पास हमारा फाइनल आंसर आ जाएगा। तो करते हैं वही काम, हमारे पास 76% की वैल्यू है 10640, तो 76 की वैल्यू आ गई 10640, तो 1 की वैल्यू आई हमारे पास 10640 डिवाइडेड बाय 76, ठीक, इतनी चीज क्लियर। तो हमें निकालनी है 100 की वैल्यू, तो इसको हम 100 से मल्टीप्लाई कर देंगे, 100 से हमने मल्टीप्लाई कर दिया। अब ये आ गई हमारी टोटल सैलरी और हमारी आशा की जो, उसको आशा को जो पैसा मिलता वो था 1440, इनकी रेशियो निकालनी है तो करते हैं शुरू।
One zero six four zero divided by seventy six into hundred, ratio निकालनी है इसकी वन फोर फोर जीरो के रिस्पेक्ट में। सो हम अपना काटना शुरू करते हैं। टू थ्री ज़ा सिक्स, ठीक, सिक्सटीन, टू एट ज़ा सिक्सटीन, टू फाइव ज़ा टेन और टू थ्री ज़ा सिक्स, टू टू ज़ा फोर और ज़ीरो। फिर टू से टू नाइनटीन ज़ा, टू टू ज़ा फोर, थर्टीन, टू सिक्स ज़ा ट्वेल्व और ट्वेल्व टू सिक्स ज़ा ट्वेल्व ज़ीरो। ठीक है, अब two six six zero nineteen के टेबल से जाता है, एक बार देख लेते हैं। Two six six zero nineteen one ज़ा नाइनटीन और कितना आया सेवेंटी सिक्स, तो नाइनटीन फोर ज़ा नाइन थ्री जीरो नाइन फोर थर्टी सिक्स थ्री, हाँ जाता है। तो नाइनटीन के टेबल से वन फोर्टी ज़ा जाता है हमारा ये चीज़। अब ज़ीरो से हमने काट दिया ज़ीरो। अब देखा मैंने इस हंड्रेड को नहीं छेड़ा क्योंकि इसको छेड़ दिया तो हमारी कैलकुलेशन मुश्किल हो जाएगी। टू के टेबल से टू सेवन ज़ा फोर्टीन और आ गया हमारे पास फोर, टू टू ज़ा फोर, तो टू सेवन ज़ा। अब टू थ्री ज़ा ट्वेल्व, टू सिक्स ज़ा ट्वेल्व, टू फिफ्टी ज़ा, टू एटीन ज़ा, टू ट्वेंटी फाइव ज़ा, तो अब आगे कुछ नहीं कटेगा वहाँ। तो हमारे पास आ गया twenty five into seven is to eighteen. तो हम अपने ऑप्शंस देखते हैं, हमारे पास एटीन है, एक यहाँ एक यहाँ, तो हमें मल्टीप्लिकेशन करनी ही पड़ेगी। ट्वेंटी फाइव इंटू फोर होता है हंड्रेड, इंटू एट होता है टू हंड्रेड, टू हंड्रेड से एक स्टेप बैक जाओ, one seventy five is to eighteen, यानी कि ऑप्शन डी आ गया हमारा फाइनल आंसर। ठीक, पूरा कैलकुलेशन बेस्ड ही था क्योंकि ये, ये वाली जो कैलकुलेशन थी ये थोड़ी डिफिकल्ट थी और कुछ नहीं था क्वेश्चन में। नेक्स्ट क्वेश्चन आ गया, a sum becomes five six zero zero after five years at approximately twenty point four three percent. तो भाई घबराने की कोई बात नहीं है, अप्रॉक्सीमेशन की बात चल रही है और अप्रॉक्सीमेशन का एक सिंपल सा रूल है, जीरो पॉइंट फाइव के ऊपर होगी वैल्यू तो वन आएगा, जीरो पॉइंट फाइव के नीचे होगी वैल्यू तो जीरो आएगा, यानी जीरो पॉइंट फाइव के ऊपर होगी तो नेक्स्ट पॉइंट टर्म, जीरो पॉइंट फाइव के नीचे होगी तो पीछे वाली टर्म। तो देखते हैं हमारी रेट दिया हुआ है हमारे को ट्वेंटी पॉइंट फोर थ्री परसेंट, तो ये फाइव जीरो के ऊपर तो गया नहीं, फाइव जीरो के नीचे ही है, यानी पीछे वाली टर्म आएगी, यानी यही आएगी। तो हमारा रेट कितना हो गया ट्वेंटी परसेंट। अब इन्होंने कहा है कि पांच साल में उसको पांच साल के बाद five six zero zero as total amount मिला, क्योंकि उन्होंने कहा है सम बिकम्स, यानी कि प्रिंसिपल जो है वो अब चेंज हो चुका है, वो उसमें इंटरेस्ट लगा और वो फिफ्टी सिक्स हंड्रेड हो चुका है। तो ट्वेंटी परसेंट की वैल्यू क्या होती है वन बाय फाइव। अगर फाइव हमारा प्रिंसिपल है तो उसको पहले साल कितना इंटरेस्ट मिलेगा वन का, क्लियर ये चीज? अगर पहले साल उसको वन का इंटरेस्ट मिल रहा है तो पांच साल बाद कितने का इंटरेस्ट मिलेगा? पांच का। प्रिंसिपल भी कितना था? पांच था, यानी इंटरेस्ट कितना मिल रहा है उतना ही जितना प्रिंसिपल था। तो टोटल अमाउंट क्या हो रहा है हमारा? टोटल अमाउंट बनेगा टेन। ये principal plus five is equal to ten. ये चीज समझ आई? तो अब हमारा प्रिंसिपल था फाइव, अमाउंट हो गया हमारे पास टेन, यानी कि अमाउंट जो है वो डबल हो रहा है। और यहां पर जो हमें फिफ्टी सिक्स हंड्रेड का अमाउंट दिया हुआ है, यानी ये भी डबल ही हुआ होगा, क्योंकि ट्वेंटी परसेंट के रेट पे पांच साल बाद अमाउंट जो प्रिंसिपल जो है वो डबल हो जाएगा। तो हमारे पास अगर टोटल अमाउंट आ रहा है फिफ्टी सिक्स हंड्रेड, ये आ रहा है डबल होके, तो प्रिंसिपल क्या होगा इसका हाफ, यानी कि ट्वेंटी एट हंड्रेड। तो प्रिंसिपल आ गया हमारे पास ट्वेंटी एट हंड्रेड। ये चीज समझ आ गई? ये चीज समझना सबसे ज्यादा जरूरी है क्योंकि इसी पे आगे कैलकुलेशन होनी है। नेक्स्ट कह रहा है what is the difference between compound interest and simple interest on same sum at twenty percent rate of interest after two year. हमारे पास सी आई माइनस एस आई को निकालना है। ट्वेंटी परसेंट हमारे पास रेट ऑफ इंटरेस्ट है, तो ट्वेंटी परसेंट क्या होता है? वन बाय फाइव। अब कितने साल के लिए है? दो साल के लिए। तो मैंने आपको बताया है ये जो डिनोमिनेटर होता है इसको हम जितने भी साल के लिए हमें कैलकुलेशन करनी होती है उसकी पावर हम वही दे देते हैं। तो डिनोमिनेटर पे दो साल की कैलकुलेशन करनी है तो इसकी पावर हम टू दे देंगे। फाइव का स्क्वायर क्या होगा? ट्वेंटी फाइव। ये आ गया हमारे पास प्रिंसिपल। इस पे जब वन बाय फाइव लगेगा इधर आएगा फाइव, फिर सेकेंड ईयर की बात करें फाइव, और फिर सेकेंड ईयर में कंपाउंड इंटरेस्ट पे इस फाइव पे भी तो वन बाय फाइव लगेगा, तो यहाँ आ गया वन। मैंने आपको बताया था ये जो ऊपर की टर्म होती है ये आ जाता है हमारा simple interest after two years, और जो बाकी पूरी टर्म है वो आ जाता है हमारा कंपाउंड इंटरेस्ट। तो सिंपल इंटरेस्ट आ गया हमारे पास दस और कंपाउंड इंटरेस्ट आ गया हमारे पास दस पे ये ऐड यानी कि ग्यारह। अच्छा, अब इन्होंने सब्ट्रैक्शन पूछी हुई है, सब्ट्रैक्शन की क्या होगी? One, eleven minus ten is equal to one. तो हमें इस वन यूनिट की वैल्यू निकालनी है कुछ भी करके। वो कैसे निकलेगी? हमारे पास हमारा प्रिंसिपल क्या था जिस पे सारी कैलकुलेशन हो रही थी, अट्ठाईस सौ, ये चीज हमने निकाली थी। क्वेश्चन में हमने जो अभी एजम्पशन की प्रिंसिपल की वो है ट्वेंटी फाइव की, तो यानी ट्वेंटी फाइव की वैल्यू होगी अट्ठाईस सौ, हमें वन यूनिट की वैल्यू निकालनी है। ट्वेंटी फाइव की वैल्यू आ गई अट्ठाईस सौ, तो वन की वैल्यू होगी अट्ठाईस सौ डिवाइडेड बाय ट्वेंटी फाइव, और ये वन ही है हमारा डिफरेंस। तो हम इधर से सीधी सीधी कैलकुलेशन कर ले तो हमारा आंसर आ जाएगा। अब देखिए ट्वेंटी फाइव वन जो होता है ट्वेंटी फाइव आया थर्टी, फिर आएगा वन, ठीक है, अब आया फिफ्टी, तो ट्वेंटी फाइव टू जो होता है फिफ्टी, तो एक सौ बारह है सी आई माइनस एस आई हमारा यहां पर हमारा ऑप्शन रहा सेम। ठीक, इसी के साथ हमारा पार्ट फोर भी खत्म होता है आ, हमारे क्वांट का, जो कि मेंस लेवल के लिए थी। आज के क्वेश्चन मुझे तो काफ़ी इंटरेस्टिंग लगे, I don't know आपको इंटरेस्टिंग लगे या नहीं, और उनका सॉल्व करना तो उससे भी ज़्यादा इंटरेस्टेड था। तो यहीं पर अपनी वीडियो को एंड करते हैं। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो इसे लाइक कीजिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और इसे अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए। Thank you so much.